यहाँ की विशेषता ये है, यहाँ पे एक बावड़ी है जहाँ पे गौ हत्या का पाप का निवारण, मतलब कि banbarad का नाम प्राचीन काल के बाणासुर राजा के नाम।
जय जोहार संगवारी हो, मैं हूं आप मन के दोस्त दीपक। अपन यूट्यूब चैनल में आप सभी दोस्त मन के एक बार स्वागत करता हूं। आज मैं आया हूं दोस्तों दुर्ग जिला के छोटे से क्षेत्र banbarad में, जहां पे vishnu mandir हवय। ऐसा कहा जाता है कि गौ हत्या के बाद यहाँ स्नान करने से सर्व पापों से मुक्ति मिल जाती है। संगवारी हो, हमारे सामने हवय banbarad के मूल निवासी भैया, जेकर से हमन आज जानबो मंदिर के विशेषता का हवय। तो चलो दोस्तों, हमन आप मन ला मिलाथन गांव के मूल निवासी भैया से। भैया जय जोहार, आप मन के शुभ नाम?
जय जोहार। मेरा नाम है मतलब कि रवि कुमार वैष्णव, पास में रहता हूँ, मतलब कि है ना, होटल है अपना।
अच्छा, हाँ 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 हाँ।
हाँ, ये
आप कितने साल से गांव में रह रहे भैया?
जन्म से जन्म
जन्म से ना। तो ये मंदिर का विशेषता आप हमारे व्यूअर्स को बता पाएंगे?
हम ठीक है। मंदिर प्राचीन काल में बना है, है ना, सोलहवां शताब्दी में, सोलह सत्रहवीं शताब्दी में बना है।
हाँ हाँ।
और ये ना मतलब मंदिर ना छमती रात तो पिछले समय पुराने समय में होता था, तो उस, उसमें बना है, है ना। और यह छः महीने होने में बना है। और ये इसमें जस्ट कलश चढ़ने वाला था उसी समय मतलब कि सुबह हो गया, है ना।
अच्छा अच्छा,
तो इस कारण से मंदिर के शिखर पे कलश नहीं है। तो ये भारत में मतलब कि ऐसा मंदिर है जो पुराना प्राचीन रूप में इसमें कलश नहीं है, बिना कलश का मंदिर है।
नहीं
और ये भूखड़ है, मतलब ज़मीन से निकला वाला। इसमें माता रानी आ, मतलब कि लक्ष्मी माता और श्री विष्णु जी का आ, मतलब कि अपना मंदिर है, है ना उसमें। और यहाँ की विशेषता ये है, यहाँ पे एक बावड़ी है जहाँ पे गौ हत्या पाप कर हो जाता है। यहाँ पे ना परिक्रमा किया जाता है। फिर यहाँ पे और मतलब कि भारत में और कहीं भी ऐसा दूसरा मंदिर नहीं है जिसमें यहाँ पे मतलब कि गौ हत्या का पाप का निवारण होता है।
अच्छा, तो ये मंदिर का निर्माण कब हुआ था भैया?
हाँ, और मंदिर का निर्माण सोलह से सत्रहवीं शताब्दी में हुआ था।
अच्छा अच्छा
छः महीनों का रात होता था उस समय हुआ था। और इस मतलब कि banbarad का नाम प्राचीन काल के बाणासुर राजा के नाम से पड़ा है, है ना, जो रण क्षेत्र में भा मतलब कि यहाँ पे छिपता था।
अच्छा अच्छा अच्छा
उसके बाद ये एक पहले प्राचीन काल में यह जंगल था, घनघोर जंगल था।
अच्छा अच्छा अच्छा,
तो राजा यहाँ पे आके रण क्षेत्र में हारा हुआ राजा आके छुप गया अपने प्राणों की रक्षा के लिए।
हाँ हाँ,
उसके बाद प्राणों की रक्षा के लिए वो अब जान बचाने के लिए यहाँ पे छुप गया। छुपने के बाद वो यहाँ पर स्थायी निवासी हो गया, कंदमूल खाकर अपने सादा जीवन। उसके बाद भगवान ने उनको मतलब कि स्वप्न में कहा कि मेरा मतलब यहाँ पे परिसर बनाओ, मेरा निर्माण कराओ, मैं यहीं पे हूँ और मैं ज़मीन से उद्गम हो जा मेरा, तुम यहाँ इसका मतलब निर्माण करो। तो इस तरह से इसका मतलब कि प्राचीन काल का इतिहास रहा है। और साथ में इसके मतलब कि बावड़ी है, जिसको बोलते हैं कि गौ हत्या का इसके जल से स्नान करने के बाद समस्त पापों से मुक्ति मिल जाता है, कि जो भी मतलब गृह क्लेश जो भी होता है वो सब हो जाते हैं। उसके बाद गार्डन का परिसर है यहाँ पे है ना, और साथ में एक मतलब कि मंदिर बना है दुर्गा जी का, है ना। वो यहाँ के पुजारी के मतलब कि भाई हैं पुजारी, उसके मतलब कि उनको मिला है तो अपने हिसाब से वो काम करते हैं, है ना, पूजा पाठ जो भी करते हैं। और यहाँ पे समय समय पे आयोजन होते रहता है। और यहाँ पे विद्या मतलब कि नए साल के बाद फरवरी माह में माघी पूर्णिमा का मेला लगता है, जो अच्छा मतलब होता है और वो भी बहुत प्रसिद्ध है।
मतलब वो फरवरी में होता है।
फरवरी में होता है विशेष रूप से, तीन दिनों का रहता है, है ना।
हम्म हम्म
हाँ, ए, मतलब ये अपने पुजारी जी हैं, उसको थोड़ा सा ले लेंगे, है ना।
हाँ हाँ
पुजारी जी हैं, उसके मतलब कि क्या मठ बना है वही मतलब कि लाइन से है, है ना।
हाँ हाँ
उसके बाद बगल में मतलब कि दो पुजारी लोग यहीं पे निवास करते हैं उनकी देख रेख करने के लिए, तो उनका मतलब कि घर है मतलब जुड़ा हुआ।
हम्म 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 हम्म
और ये समस्त क्षेत्र मतलब मंदिर के अधीन है।
हम्म
और ये गार्डन का निर्माण नगर पंचायत नगर पंचायत परिषद अहिवारा के द्वारा किया गया। धन्यवाद।
जैसा कि जैसे कि दोस्तों आप वीडियो में देखे हैं, अभी हमारे बीच बैठे थे ग्राम के मूल निवासी, जिनके द्वारा मंदिर के बारे में जानकारी दी गई है। तो चलो दोस्तों वो कुंड दिखाते हैं आपको, जहाँ से गौ हत्या के बाद स्नान करने से ऐसा कहा जाता है कि सारे पापों से मुक्ति मिल जाती है। तो दिखाते हैं दोस्तों वो स्नान कुंड।
कुंड कुंड
तो चलो दोस्तों लेके चलते हैं और दिखाते हैं आपको स्नान कुंड। दोस्तों ये वही स्नान कुंड है जहाँ से गौ हत्या के बाद स्नान करने से मुक्ति मिलती है, ऐसा स्थानीय लोगों के द्वारा कहा जाता है। तो आपको दिखाते हैं वो स्नान कुंड। दोस्तों ऐसा भी कहा जाता है यहाँ ग्यारह कुंडी महाहवन का यज्ञ हुआ था, जिसके बाद यहाँ गौ माता मूर्ति की स्थापना की गई थी, जिससे सर्व पापों से मुक्ति मिलती है।
मुक्ति
ये वही स्नान कुंड है दोस्तों।
ऐसा कहा जाता है कि गौ हत्या के बाद यहाँ स्नान करने से सर्व पापों से मुक्ति मिल जाती है। दोस्तों यहाँ पे बहुत ही प्यारा सा पिकनिक स्पॉट भी है, विशाल का है, प्राचीन का है, बरगद का वृक्ष भी है। यहाँ पर अपने बच्चों के साथ आए, उनका मन भी बहलेगा। यहाँ साथ में मान्यता कहा जाने वाला विष्णु जी का मंदिर है, तो आप अपने सारी फैमिली के साथ आए, यहाँ बहुत ही प्यारा लगेगा आपको। ओके
रेडी।
दोस्तों, यह है मंदिर का मुख्य द्वार और मंदिर के अंदर आपको जाकर दिखाते हैं। तो चलिए दोस्तों चलते हैं मंदिर के अंदर और दर्शन कराते हैं श्री विष्णु जी के। तो जैसे ही हम मंदिर प्रीमाइसेस में अंदर आते हैं, हमें उल्टे हाथ लेफ्ट साइड पे श्री राजा बाणासुर जी की कलाकृति नजर आएगी, जो जिनके नाम पर इस गांव का नाम banbarad पड़ा है। दोस्तों आगे बढ़ते हैं तो हमें विभिन्न देवी देवताओं के दर्शन हो जाएंगे। जैसे ही आगे बढ़ेंगे दोस्तों तो कहा जाता है भुइया फोड़, भुइया फोड़ देवता श्री विष्णु महाराज जी के भी दर्शन होंगे।
तो फिर दर्शन करते हैं।
तो चलो दोस्तों अंदर चलते हैं और दर्शन करवाते हैं आपको।
एक मिनट।
दोस्तों आप जो विष्णु जी की मूर्ति देखेंगे, जिसे मैं जूम करके दिखा रहा हूँ, वही है भूई फोड़ विष्णु जी की मूर्ति जो खंडित हो चुकी है। इसमें खास बात जानने वाली यह है व्यूअर्स, जो आप बड़ी मूर्ति देख रहे हैं वह स्थापित करने के समय बहुत ही छोटी थी, परंतु जैसे जैसे दिन बढ़ता गया वैसे वैसे यह विष्णु जी की मूर्ति आज जिस स्थिति में है वह स्थिति तक पहुंच चुकी है जो आपके सामने है।
फिर एक मंदिर है ना, राधा रानी है, राधा कृष्ण है, महादेव है।
हेलो दोस्तों, यदि आज का मेरा यह व्लॉग्स आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना। और हाँ दोस्तों, यदि आपके क्षेत्र ग्राम में भी यदि इस तरह का कुछ हो जिसे मैं अपने यूट्यूब चैनल के माध्यम से जन जन तक पहुंचा सकूं तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर कर जरूर बतावें। धन्यवाद दोस्तों।